नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। तो स्वागत है आपका आज के इस न्यू वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक नए टेक्नोलॉजी के बारे में जो कि हमें वर्चुअल कैरेक्टर्स को रियल जैसा बनाने में मदद कर सकता है। ये एक अपकमिंग टेक्नोलॉजी है दोस्तों, जिसका अनाउंसमेंट Microsoft ने अभी रिसेंटली किया है। अभी दोस्तों एआई की होड़ लगी हुई है, हर एक कंपनी कुछ ना कुछ नया एआई टूल लेके आ रही है। सो Microsoft भी क्यों पीछे रहे, उस, उसने भी अपना एक जो नया एआई टूल है उसको इंट्रोड्यूस कर दिया है दोस्तों, जिसका नाम उन्होंने रखा है वसा। सो, यहाँ पे जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो दोस्तों, VASA-1 इन, इन्होंने इसका इनिशियली नाम रखा हुआ है और इसका tagline life like audio driven talking faces generated in real time. So ये इन्होंने इसका जो है अभी नया नाम रखा है दोस्तों और इसको जो है इंट्रोड्यूस कर दिया है। तो चलिए शुरू करते हैं कि क्या है ये टूल। सो, जो ये टूल है दोस्तों, यहाँ पे नाम ही सजेस्ट कर रहा है, ये टॉकिंग फेस आपको प्रोवाइड करने वाला है। एक टॉकिंग फेस जनरेट करके दे देगा ये आपको किसी भी स्टिल इमेज से। सो, यहाँ पे जो ये इनपुट लेने वाला है दोस्तों, आप जो इसको आप प्रोवाइड करोगे, एक सिंगल इमेज प्रोवाइड करोगे और एक ऑडियो क्लिप प्रोवाइड करोगे, बाकी का काम ये एआई टूल कर देगा आपके लिए। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो इन्होंने एक्सप्लेन करके दिखाया हुआ है कि आ, किस तरीके से आप यहाँ पे एक इमेज प्लस ऑडियो क्लिप और चाहो तो आप सिग्नल्स को भी कंट्रोल कर सकते हो। सिग्नल्स इन द सेंस आई की मूवमेंट और जो कैमरे का एंगल है वो कितना होना चाहिए, कितना पास में होनी चाहिए वीडियो, कितनी दूर में होना चाहिए। अभी लेटर ऑन हम एक्सप्लेन करेंगे उसको, एक वीडियो के मदद से इन्होंने एक्सप्लेन कर रखा है, उसको भी समझेंगे कि ये किस तरीके से काम करेगा। सबसे पहले इस वसा टूल के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं दोस्तों। ये जो बेसिकली जो वीडियो जनरेटर टूल है दोस्तों, वो स्टैटिक इमेज या कि जो स्टिल इमेज है उसको आप प्रोवाइड करोगे और इसको ये देख सकते हो यहाँ पे जो रेजोल्यूशन आपको ये प्रोवाइड करेगा ये five one two into five one two इस रेजोल्यूशन में, और जो ये फोर्टी फाइव फ्रेम पर सेकेंड की जो वीडियो है वो आपको जनरेट करके दे पाएगा दोस्तों। और जो मेन इसकी जो खासियत होने वाली है दोस्तों, कि जो मेन इसकी कैपेबिलिटी है दोस्तों, वो ये है कि ये जो है हमें रियल जैसा एक्सप्रेशन और मूवमेंट जनरेट करने में मदद कर सकता है और लिप्स और ऑडियो को सिंक करके साथ साथ नेचुरल हेड मोशन और एक्सप्रेशंस को भी जनरेट करवा सकता है एक स्टिल इमेज में। तो आप सोच सकते हो ये कितना रियलिस्टिक एनवायरनमेंट प्रोवाइड करने में हमारी हेल्प कर सकता है। किसी भी इमेज को जो है हम वर्चुअल एक वीडियो अवतार में चेंज कर पाएंगे इस एआई टूल की मदद से। यहाँ पे इन्होंने कई सारे एग्जाम्पल्स भी दे रखे हैं, आप जैसा कि आप देख पा रहे हो अपनी स्क्रीन पे। अभी मैं इसको प्ले करके भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये फाइनल रिजल्ट देता है दोस्तों। तो चलिए चेक कर लेते हैं।
And sometimes everything Happens all at once and you just kind of deal with it. And it's also just strange to both be extremely worried about different things and have your anxiety.
Have you ever had, maybe you're in that place right now where you want to turn your life around and you know some.
सो, जैसा कि आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे जो ये वसा एआई है वो कितना परफेक्टली काम कर रहा है। उसके अंदर जस्ट एक स्टिल इमेज और एक ऑडियो प्रोवाइड करी गई और वो आप देख सकते हो किस तरीके से वीडियो अवतार में उसको चेंज करके किस तरीके की वीडियो जनरेट कर पा रहा है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हो फेस का जो मूवमेंट है वो बिल्कुल एक्यूरेट है दोस्तों, और लिप्स की भी जो मूवमेंट है वो अकॉर्डिंग टू द टेक्स्ट है दोस्तों। जो भी वो बोल रहा है उसके अकॉर्डिंग ही उसके लिप्स मूव कर रहे हैं। और यहाँ तक कि जो उसकी आई है, उसकी आईब्रो है, उसकी जो भी मूवमेंट है वो भी इतनी परफेक्ट है दोस्तों कि इसको हम कह नहीं सकते कि ये एक इमेज को हमने एडिट करके बनाया है। मतलब ये एक स्टिल इमेज को इसने एक वीडियो अवतार में चेंज कर दिया है दोस्तों। सो यही इसकी खासियत है दोस्तों। यहाँ पे Microsoft ने कई सारे जो डेमोन्स्ट्रेशन वीडियो है वो ऑलरेडी पब्लिश कर रखा है दोस्तों। और दोस्तों इतना ही नहीं, इसके अंदर आप आ, वीडियो का जो एक्सप्रेशन है और जो उसका जो एंगल है, बोलने का जो तरीका है, उसको भी आप कंट्रोल कर सकते हो। आप जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो जो इनका डिफ्यूज़न मॉडल है वो कितना नेचुरली काम कर रहा है कि एक इमेज को हम, एक इमेज हमने इसको प्रोवाइड किया और उसको आ, या तो कैमरा एंगल भी चेंज कर पा रहे हैं दोस्तों कि जूम करके भी वीडियो बना पा रहे हैं, जितना हम चाहे पास में रख सकते हैं, या फिर उसको हम चाहते हैं कि वो लेफ़्ट कॉर्नर में देखे तो उस तरीके से उसको सेट कर सकते हैं, राइट कॉर्नर में देखना है तो उसको उस तरीके से सेट कर सकते हैं। सो ये सारा एंगल्स के अकॉर्डिंग भी इसको हम सेट कर पा पाएंगे दोस्तों। ये भी इसके अंदर जो कंट्रोल सिग्नल्स मैंने आपको पहले बताया और वो अभी लेटर भी हम समझेंगे कि कैसे काम करता है। और इतना ही नहीं दोस्तों, इसके अंदर आप जो एंगर है, हैप्पीनेस है और जो सरप्राइज़ है, इस तरीके की जो आप डिफरेंट ह्यूमन बींग्स के इमोशंस होते हैं उसको भी इस स्टिल इमेज में आप डाल के उसको उस तरीके से वीडियो अवतार में चेंज कर सकते हो। मान लो कोई एग्रेसिव स्पीच बुलवाना है इससे, तो जो है उसका फेशियल एक्सप्रेशन एग्रेसिव भी आप कर सकते हो। और यहाँ पे आप नीचे और भी देख सकते हो दोस्तों, कुछ और एक पोइट्रेट्स जो काफ़ी पॉपुलर्स हैं उनको जो है इनको वीडियो के अंदर कन्वर्ट करके दिखाया है। मेन इसकी आप ये देख सकते हो लेटेंसी बिल्कुल ना के बराबर है और बिल्कुल पता नहीं लग रहा है दोस्तों कि ये जो है एक स्टिल इमेज से जो है वो इस वीडियो को जनरेट किया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हो डिफरेंट अवतार की जो videos है वो लगी हुई है। ये सारी इमेजेस एक्चुअली एआई जनरेटेड है दोस्तों। यहाँ पर ये कोई भी जो इमेज आप देख पा रहे हो वो रियलिस्टिक नहीं है, मतलब ये सारी की सारी इमेजेस वर्चुअल वर्चुअल टूल के द्वारा ही क्रिएट किया गया है और ये कोई भी एग्जिस्ट नहीं करता है।
सो दोस्तों अब चेक कर लेते हैं कि एक्चुअली में ये इमेज से कैसे वीडियो में जनरेट करता है, जो कैसे इसको आ, हम इमेज प्रोवाइड कराते हैं और ऑडियो प्रोवाइड करते हैं और जो इसको उसको है वो ये एक वीडियो अवतार में चेंज कर लेता है। सो आने वाले टाइम में जब ये लॉन्च होगा कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस मिलने वाला है दोस्तों, जहाँ पे एक आपको अपलोड का बटन मिलने वाला है, जहाँ पे आप अपना इमेज अपलोड कर सकते हो और साथ ही साथ एक ऑडियो अपलोड करने का भी ऑप्शन आएगा, जहाँ पे आप उसके रिलेवेंट में जो ऑडियो है, जो आप ऑडियो अपलोड करना चाहते हो वो ऑडियो अपलोड कर सकते हो और बाकी का काम जो है वो आपके लिए ये जो वसा एआई टूल है वो कर देगा दोस्तों। सो यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो, एक वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन के लिए इन्होंने पब्लिश कर रखा है, उसको हम देख लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हो इन्होंने एक इमेज जो है वो स्टिल इमेज अपलोड कर दी और एक ऑडियो फाइल भी उसके रिलेवेंट में अपलोड कर दी। जैसे ही इन्होंने अपलोड करी दोस्तों, ये देख सकते हो उसको जो है वो वीडियो अवतार में चेंज कर चुका है दोस्तों। और जो यहाँ पे अपलोडेड इमेजेस है, अगर इनको हम स्विच करते हैं तो भी आप देख सकते हो जैसे ये स्विच हुआ उसके अंदर उसको भी इसने वीडियो अवतार में चेंज कर दिया। सो दोस्तों यहाँ पे भी आप देख सकते हो और इस तरीके से यहाँ पे एक ट्रांसक्रिप्ट भी आप प्रोवाइड कर सकते हो, मतलब टेक्स्ट के रूप में भी आप इसको जो स्पीच है वो दे सकते हो और वो उसको स्पीच में कन्वर्ट करके जो है उसका यूज कर लेगा और आपका जो वीडियो फॉर्म में है उसको जनरेट कर देगा। साथ ही साथ आप देख सकते हो इसका जो एंगल है वो भी चेंज कर सकते हो, आप इधर उधर एडजस्ट कर सकते हो, आँख कहाँ ये देख रहा है उसकी जो देखने का स्कोप है उसको भी आप इधर उधर चेंज कर सकते हो कि इसको किस तरफ देखना है, किस तरफ नहीं देखना है, किस एंगल पे देखना है, किस एंगल पे नहीं देखना है। ये सारी की सारी चीज़ें आप इस तरीके से, ये सारा कंट्रोल आपको एआई कंट्रोल सिग्नल के द्वारा भी प्रोवाइड करेगा। इस तरीके से आप एडजस्ट कर सकते हो अपने वीडियो अवतार को, जैसा चाहो आप वैसा बना सकते हो। सिर्फ आपको एक स्टिल इमेज और जो है एक ऑडियो रिकॉर्डिंग आपको यहाँ पे इन इसको देनी होगी। सो दोस्तों जो ये बसा एआई टूल है, अभी Microsoft कंपनी का कहना है कि उन्होंने जस्ट ये डेमोन्स्ट्रेशन पर्पज़ के लिए अभी ये बताया है कि उन्होंने इस तरीके का जो एआई टूल है वो डेवलप कर लिया है। अभी पब्लिक के लिए इन्होंने कोई भी एपीआई या फिर कोई भी जो यूज़ करने के लिए डेमो लिंक जो है उसका अभी इन्होंने शेयर नहीं किया है, क्योंकि कंपनी का मानना है कि इसका ईजिली मिसयूज हो सकता है। इस वजह से इन्होंने अभी तक जो इसका डेमोन्स्ट्रेशन लिंक है, आ, मतलब जो डेमो लिंक है वो भी अभी पब्लिश नहीं किया है, क्योंकि आप समझ सकते हो दोस्तों कि यहाँ पर किसी की भी इमेज को यूज़ किया जा सकता है और उसको जो है एज अ वीडियो फॉर्मेट में यूज़ करके उसका मिसयूज भी किया जा सकता है। तो अभी ये जब तक इसके ऊपर बिल्कुल फुल प्रूफ सिक्योरिटी नहीं लेके आ जाते हैं कि इसको किस तरीके से हम लीगल वे में यूज कर पाएंगे और किस तरीके से जो इसका मिसयूज है उसको रोक पाएंगे, तो तब तक ये ऑफिशियली लॉन्च नहीं करेंगे दोस्तों। जैसा कि इन्होंने अपने आर्टिकल में भी मेंशन कर रखा है दोस्तों कि अभी इनका कोई भी ऐसा प्लान नहीं है कि ये डेमो लिंक या फिर इसको यूज करने के लिए कोई एपीआई या कोई प्रोडक्ट लेके आए मार्केट में। जस्ट इन्होंने ये बताया है कि हमने जो है इस तरीके का एआई जो टूल है वो डेवलप कर लिया है।
वैसे तो देखने में ये जो टूल है वो काफ़ी हेल्पफुल लग रहा है दोस्तों, बट जो इसकी सिक्योरिटी कंसर्न्स है उसको भी हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं दोस्तों। आपने देखा कि किसी भी इमेज को जो है वो ये एक बोलता हुआ वीडियो में कन्वर्ट कर दे रहा है, जनरेट कर दे रहा है ईजिली, वो भी एक फेशियल एक्सप्रेशन के साथ। सो आप इमेजिन कर सकते हो इसका मिसयूज कितना आसानी से किया जा सकता है दोस्तों। आप इमेजिन करो कि कोई भी जो अ, हमारे नेता हैं या फिर जो सेलिब्रिटी है या कोई भी इंडिविजुअल, बहुत सारे लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं या फिर कुछ भी बोलते हैं सोशल मीडिया पे आके अपना जो ज्ञान है वो पेलते रहते हैं। सो इस एआई टूल के आने के बाद हम हमें पता करना बड़े मुश्किल हो जाएगा दोस्तों कि ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह सोशल मीडिया पे शेयर किया जा रहा है वो रियलिटी में उस बंदे ने बोला है या नहीं बोला है, क्योंकि एक स्टिल इमेज को यूज करके इस तरीके के प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई भी जा सकती है एआई टूल के मदद से। तो आप सोच सकते हो जो इसका जो सिक्योरिटी कंसर्न है वो कितना खतरनाक हो सकता है दोस्तों, कि जो बात किसी व्यक्ति ने बोली नहीं उससे वो भी बुलवाया जा सकता है और उसको बड़े पैमाने पे सर्कुलेट किया जा सकता है और इससे जो है ट्रस्ट इशू हो सकता है दोस्तों, लोगों को भड़काया जा सकता है, हेट स्पीच दिया जा सकता है। सो इन सारी चीज़ों को इग्नोर नहीं किया जा सकता दोस्तों। बाकी आपका क्या ख्याल है इस वसा एआई टूल के बारे में? आप मुझे अपने जो कीमती सुझाव है वो कमेंट में बताना कि आपको क्या लगता है इसका जो ये वसा एआई है उसके आने के बाद जो है हमारे जीवन पे जो या फिर जो पब्लिक है उसके जीवन पे क्या असर पड़ने वाला है। सो मिलेंगे फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। अपना कीमती सुझाव कमेंट में डालना ना भूलें दोस्तों।